असलाम अलेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग अमीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे आज मैं एक और वीडियो लेके हूँ अगर आप एक यूट्यूबर है तो आपको चैनल आर्ट की ज़रूरत तो पड़ती है तो चैनल आर्ट बिनाने के लिए आपको सा आपको अपने आपने आपने इंसर्ट कर देनी है ठीक है बहुत सिंपल असान है आई आज मैं इस तुड़र में आपको बताने जा रहा हूँ इसी के बारे में अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और साथ में बैल तो यहां पे मैंने अपनी फोटो शॉप उपन की हुई है और एक पी एस डी फाइल मैंने यहां से ओपन कर रखी है ठीक है और इसमें मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि इसमें जो आपका जो साइस जो लगा हुआ है यह देखिएगा आपको समझ आ जाएगी कि यह काफी यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से यह जो साइस और यहां पे इसके अंदर अंदर जो एरिया है यह आपका मॉबाइल पे लिए पीसी के लिए टाबलेट के लिए साब के लिए ठीक है अगर यह फूल आप करेंगे तो फिर वो आप मॉबाइल पे देखेंगे तो आ बढूर रेटर हुए। color select कर लेता हूँ मैं यहां से example यही color मैं यहां से यह वाला color मैं दे देता हूँ ठीक है और इसके बाद मैं इसको okay कर देता हूँ ठीक है इसके बाद सबसे पहले जाता है यहां पे मैंने लिखा हुआ A यहां पे आप अपना कोई भी टेक्स यहां पर डाल सकते हैं या इस एको डिलीड भी कर सकते हैं नहीं तो नीचे जो लिखा हुआ है सबस्क्राइब फार मौर वीडियोज यहां पर लिख सकते हैं जैसे एक मैं हल्थ के रिलेटड अभी बना रहा हूँ तो यहां पर लिखेंगे सबस्क्राइब फार मौर हेल्प वीडियोज बजिके आप यहां पर वो डाल सकते हैं ठीक है अब डिबेंड करता है आप पर आप क्या करना चाहते है इसको आप यहां जहां पर मरजी इसकी डिरेक्शन कर दे इसको सेंटर में कर दें राइट में लेफ्ट में टॉप में अब यहां पर एक लगा हुआ है यहां पर आपका आएगा यहां पर आपका लोगो आएगा यहां पर आप इसको लोगो यहां पर अपना लोगो एड़ कर सकते हैं अब नहीं पता तो मैं आपको बताता हूगा अपने लोगो एड कैसे करना है यहाँ मैं डबल कलिक करूंगा तो जैसे मैं एक्जेमपल यह किट्स वीडियो की मेरे पास एक लोगो पढ़ा है ठीक है इसको मैं ओपन कर लेता हूँ ठीक है यह मेरे पास आ गया है अब यह वाला लोगो पहले पड़ा है इसको मैं ड्रैग करके इसके उपर लेके जाऊँगा यह मूफ टूल की मदद से और यहाँ पे इसको मैं कंट्रॉल टी दे लोगा और कंट्रॉल टी देने के बाद यहाँ पे मैं इसको ऐसे करके यहाँ पे ले आँँगा ठीक है यह वाला इसकी अजच्टमिंट होगी और एरो की से असको मैं नीचे ले आयाँ और राइट कर दी है ठीक है इसके बाद जो है इसको मैं खत्म करके नीचे वाला पहले वाला लगा कि देखे हैं इसको मैं लेअर को आफ कर दूँगा वो बद खत्म होगा है यहां पे आपका health care related है तो मैं यहां पे इसकी health काई logo लेके आता हूँ मैं भी आपको दिखाता हूँ मैं पहले वाले को on कर देता हूँ अब health care related मेरे पास एक छोटा सा logo पढ़ा है example मैं example मैं यह वाला ले लेता हूँ वैसी यह तो वैसे तो food है लेकिन मैं इसको ऐसा logo इस्टमाल कर लेता हूँ अगर नहीं है तो आप यहां पे जाके अगर आप लिखेंगे health and food अगर यहां पे इसके related अगर आपका किसी और चीज़ के किसी और चीज़ के related है तो आप उसको सर्च कर सकते है technology है तो उसके मतलिक अगर कोई और है तो उसके मताबिक उसी तरह कि आप वहां से अपने logos होगारा एंड वहां से आप इस्तमाल कर सकते हैं जैसे कि यह देखे कि यह आ गया यह आ गया अगर आप इसको इसको इस्तमाल करना चाहें तो यह कर सकते हैं मतलब कि यहां पे सारे आपको Health के Logos मिल जाएंगे लेकिन आपने कोई इसी तरह का को मिलता जुलता आपने बनाना लेकिन यूनीक हो ताके कोई किसी और के पास वो ना हो तो मैं example के लिए ये वाला Logo ले लेता हूँ ठीक है यहां पर यह Health & Life कर लें यह वाला Logo ले लेते हैं अगर यह वाला नहीं तो मेरे ख्याल से Health & Life वाला यह उठा लेते हैं इसको मैं Save करता हूँ ठीक है Save करना है और यह मैं डेस्टोप पे इसका Health & Life पे Save हो गया और इसके बाद मैं वापिस आ जाता हूँ अपने यहां पे और इसको मैं Side पे कर लेता हूँ इसको हम बाद में इस्तमाल करेंगे इसको Double Click करता हूँ तो डेस्टोप पे मैं लिखता हूँ Health & Life वाला यह वाला आ गया ठीक है इसके बाद यह देखें आपके पास यह पिक्च Key publication control-D कर देता हूँ iladive with magic parle से इसको तून को स्लिक्ट करता है आपने यहां पर स्लेक्ट करने और यह बाहरा आइरिया स्लेक्ट होगीं यह यहांपे SHIFT को हमारा फिर अपर इसको प्रेस करकर रखरें और और फिर यहांपे पिर आपने डिलेट के बटन कर Какरना है तो आपक पूरा जो है वो सही तरह का एक logo आगा जिसको हम इस्तवाल कर सकते हैं आप control T करके control T की मदद से आप इसको left right मैंने काफी लोगों का देखा उनकी गलती होती है उनका ऐसे बना होता है किसी कैसे बना होता है stretch होया होता है लेकिन ये आप खुद ही देख लिया करें कि अगर आ आप अपने अपने किसी एडिटिंग से satisfy नहीं है तो कोई दूसरा भी satisfy नहीं होगा ठीक है अगर control T में देता हूं तो आपको समझ आ जागी कि ये देखें बहुत सरे लोगों का मैं देखा है थंबिल में भी ऐसे होता है और ऐसे भी हो जाता है लेकिन आप देखें कि आप आप इसको ऐसे करेंगे तो ये थोड़ा सा different हो जागा अगर मैं control Z करता है control T करके control और shift को दबा के आप रखेंगे तो आप या alt and shift को दबा के रखेंगे तो आपको समझ आए alt and shift को आपने दबा के रखना है ये देखें आपका size इसको stretch नहीं होगा left right नहीं जाएगा क्लिक कर देता हूँ और ये नीचे वाली layer है इसको मैं slide करके off कर देता हूँ ठीक है ये होगी off ठीक है इसके बाद जो है वो आप यहां पे computer लिखा हुआ है यहां पे आप कोई भी dishes वगरा का नाम दे सकते है यहां पे जहां पे लिखा हुआ है ये वाला सारा जो है इसको म अंदर आप लिख सकते है health and food अब मैं यहां पे health and life लिखते हैं यहां पे and life अब मैं इसको उठाके यहां पे ले तोँ ठीक है center में और यहां पिसकी अभी मैंने चिश्च नहीं लिखा लिए तो इसको ठीक कर लेते हैं ठीक है health and life का हो गया और इसको comfort change करेंगे जो के मतलब कि खुबसूरत भी लगे जिस तरह का ये बना होगा है यहां पे मैं कोई फॉड ले लेता हूँ यहां से सेलेक्ट करते हुए Health and Food के रिलेटेड यहां से कोई भी अच्छा सा जो फॉड है वो में मिल जा तो और जबर्दसा नहीं मिला तो कोई सिंपल लगा लेंगे अगर आप दूर सकते हैं तो कोई अच्छा सा अपने लिए फॉड ढूले वहां से आपको इंटरनेट से मिल जाएंगे काफी जादा फॉड तो यहां से कोई भी हेल्थ एंड लाइफ से यह वाला मैंने फॉड ले लिया है ठीक है यह वाला हेल्थ एंड लाइफ के रिलेटेड मैंने लिया है और इसको मैं यहां पे ड्रैक कर लेता हूँ और यहां पे भी मैं अगर कुछ चीज एड करना जाता हूँ यहां पर मैं वहीं वाला जो है आपके पास यहां पर भी एक मैंने बनाया था इसको मैं ड्रैक करके यहां पर रख लेता हूं ठीक है Ctrl T दे के Shift Alt प्रेस करते हैं इसको मैंसे कर ले तो यहां पर और यहां पर आ गया है फ्रॉण के मताबिक है तो यहां पर हल्थ एंट लाइफ का एक अगर अपको बेगरूंड का कुछ मसला आता है तो आपने बेगरूंड। को क्या करना है के बेगरूंड को आपने聽 केज़ कर लेना या पर डबर क्लिक करेंगे तो आप इसको तोड़ा सा महदब कर ले या जादा तेज़ कर ले या इसको जादा डार्क कर ले ताके और भी ये खुबसूरत लगे ठीक है इसके बाद ये अब अगर ये वाला आप बैनर आर्ट जो है मैं अगर इस्तमाल करता हेल्थ और लाइफ में अब देख सकते हैं कि ये काफी अच्छा है और इसके आप अगर मैं इसकी लेयर बंद करके ये वाली लेयर को अगर मैं आन करता हूं तो आपको समझ आ रहा होगा कि ये जो हिस्से है वो बाइर नहीं है अंदर ये इसको मैं थोड़ा सा लेफ्ट कर लेता हूं ठीक है इसके बाद मैं ये वाला लेयर आउन करके नीचे वाला आफ कर देता हूं ठीक है अब ये हाइथ है रिलेटेट है रिलेटेट है रिलेटेट बहुत एक कमाल का जो है वो बन गया है अब मैं ये वाला जो है अब मैं इसको सेव करना जाता हूं और सेव कर होँ philosopher मैं सब्सें पहले है यह वाला जो है इसको थोड़ा सा ड्रॉप inड शैडो दे ले तांकि अच्छा लगे इसके साथ मैं से इन पर इंपी जो भी भी में प्रवाच requested मैं भी बानिज्व भी में तो इसको थोड़ा सा मैं दिखाता हो कि आपने यह करना एक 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 परसंट कर ले या यहान से डिस्टेंस जो है वो यह देखे 1% डिस्टेंस कर ले एक परसंट कर ले या 0 रेने इसको इसको प्रेड जो है वो 1% कर ले ओके और इसके बाद अपने लोगो का भी है इसको आप अच्छा खासा जो है ना इसकी सही तरह मतले कोई दे ले यहाँ पर यह देखें ड्रॉप शैड़ो मेरे एड़ जैसे एड़ किया यह देखें यह और भी लगेगा थोड़ा सा अब मैं इसको नहीं देता क्योंकि ये इसको थोड़ा सा blur कर देता तो मैं यहां से इसको इसको इस्तिमाल करते हूए यह देखे अब मैं control और plus के button को प्रेस करते हैं जब इसके पास जाता तो ये देखे तो इसको मैं दो कर देता हूँ यह मैंने दो कर दी और यह वाला जो है यह हो गए एंड सब्सक्राइब फार मोर वीडियो इसको आप छोड़ दे या इसके अफेक्ट को आप डिलेड भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसको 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 अच्छाइब अगर नहीं फसंद है अब मैं कंट्रॉल आल्ट एस करूगा तो सेव हो जाएगा नहीं तो मैं यहां सेव सेव एस करता हूँ तो मैं यहाँ पे डॉकॉमेंट्स के अंदर ही यहाँ पे मैं सेव कर लेता हूँ अब हेल्थ एंड लाइफ के रिलेटर्ड मैं इसको सेव कर लेता हूँ ठीक है और यहाँ से इसकी मैं जे पीजी बिना ले पी एंजी बिना ले कोई इसमें कोई मसला नहीं मैं इसकी PNG रख लेता हूँ ठीक है इसको सेव करता हूँ सेव करने के बाद अब मैं कोई अपना यहां से कोई कॉइकाउंट खोलता हूँ और जिसे मैं मतलब कि अगर यूट्यूब में जाता हूँ तो मैं अपने यहां पर अपने अकॉट में आता हूँ मैं चैनल में आऊँगा तो यहां से मैं देखता हूँ कि यहां पर कोई मेरा है या नहीं है कोई कस्टमाइज चैनल पर मैं अगर क्लिक करता हूँ तो यहां पर मैं बैगरोंड पर add a channel art मैं यहां पे जैसे क्लिक करूँगा तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि इसको इस्तमाल हमने कैसे करना है मैंने पहले इस पे मेरा चैनल वैसे नहीं बना हुआ तो मैं यहां से documents हमने save की थे और इसको हम फाइल में ले ले लेते और इसकी अपलोडिंग होगी size यहीं है 25 चैनल और यह देखे कि यह मुबाइल पे यह देखे यहां पे आ रहा है आप देख लें कि यहां पे यह आ रहा है डेस्टॉप के लिए यह आ रहा है टीवी के लिए यह डेस्टॉप के लिए अगर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ ठीक है अब यहां पे मैं इसको save करके दिखाता हूँ यह हो गया आपका save ठीक है अब मैं इसको refresh करता हूँ क्योंकि यह वाला जो यह वाला जो चैनल बना हुआ हुआ है यह देखे रीफरेश किया मैंने और इसका आप देख सकते हैं कि यह subscribe में for more videos और यह सारा health है life और यहां पर यह कुछ आगे कितनो कमाल का बन गए तो आप देख सकते हैं कि यहां पर भी अपना यहां पर लोगों लगाना चाहे जिसके अंदर आप लोगों भी लगा सकते हैं इसको मैं edit चैनल आट करके मैं इसको delete कर दूँगा ताकि मुझे इसकी जिर्कुत नहीं है तो यह अकर वीडियो अच्छी लगी हो तो यह मैं आपको description में मैं इसका link देदूँगा इसका तो वहां से आप इसको download करके इसको edit कर सकते हैं इसको मैं save कर देता हूँ ताकि आपको वहां से मिल जाए तो और वहां से आपने just इसको किसी भी Photoshop में open कर ले और यह आप इसको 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 कर सकते हैं दोस्तों यह था एक त्रिका का आप अपना YouTube का चैनल आट किस तरह बना सकते हैं बिना किसी साइज लगारा कोई और साइज लगाए जिस्ट आपने अपने टेक्स और चीज़ों को कॉपी करना था वो हो गया है अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में बेल वाले आइकन पर जरूर प्रिक किये लाइफ शेयर जरूर कर देजेगा थैंक्स पर वाचिंग अल्लाह आफीज